हेलो डियर डी फार्मा इस्ट डी फार्मेसी एक्जिट एक्जाम की प्रिप्रेशन अब होगी आसान क्योंकि इस चैनल पर हम आपको प्रोवाइड करने वाले हैं पूरे ग्यारा सब्जेक्ट के मॉडल के पर जैसे कि आज हम स्टडी करने वाले हें Human Anatomy and Physiology से 20 ऐसे MCQs with explanation जिनके आपके एक्जामनेशन में आने के maximum chance है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जहां पर आपको हर फार्मा कॉम्पिटिटिव एक्जाम के रिगार्डिंग MCQs एंड क्लासिस प्रवाइड की जाती हैं चलिए तो देखते हैं Human Anatomy and Physiology से क् कुछन पूछे जा सकते हैं आपके एक्जिट एक्जामनेशन में फर्स कुछन है oxygenated blood from lungs is carried to heart by means oxygenated blood है उसे लंग से heart तक कौन सी जो आर्टरी है वेन है क्या कुछ है जो कि पहुचाता है तो यह बात ध्यान रखिएगा जैसे कि आपका जो heart है और यह आपके लंग है ठीक है यहाँ पर आपका क्या कुछ है लंग है समझिए ओके तो heart के जैसे कि चार चंबर होते हैं तो आपके heart से क्या होता है यह जो blood है deoxygenated blood है वो कहा जाएंगे liver में ठीक है और liver क्या करता है gaseous exchange का काम यह करेगा ठीक है तो जो deoxygenated blood है यहाँ पर इनका क्या होगा है purification होंगे और oxygenated blood फिर से heart पर आएंगे और यही heart फिर क्या करेगा पूरी body को supply यह करता है तो यहाँ पर देखिए आप सभी जानते है artery क्या है यही पर एक चीज confusion होता है इस question को ध्यान से समझ लिजेगा artery mainly क्या करता है जो oxygenated blood होते है उनी को transfer करता है बट एक मात्र ऐसी artery है जिसकी बात करेंगे pulmonary artery जो कि क्या carry करता है यह आपके de oxygenated blood को carry करता है यह exception है कह लिजेए एक मात्र ऐसा artery है जो की de oxygenated blood को carry कर रहे है इसको आप ध्यान लखेंगे फिर यह दी हम बात करते हैं vein ठीक है यहाँ पड़ दिया गया pulmonary vein और आप सभी जानते हैं vein यह दी मैं बात करूं तो vein क्या करता है हमेशा de oxygenated blood को carry करता है बट pulmonary vein एक मात्र ऐसा vein है जो कि क्या करेगा oxygenated blood को क्या करता है carry करता है और यही lung से heart तक जो आपके oxygenated blood है उसको क्य करता है transfer करने का यह काम करेगा तो यहां पर क्या हो जाएगा pulmonary vein आपका correct answer होगा इन दोनों में difference आप याद रखेंगे क्योंकि यहीं पर generally confused हो जाते हैं सभी student ठीक है pulmonary artery और pulmonary vein का एक अलग ही काम है इनको ध्यान में आप रखेंगे ठीक है कितने चंबर होते हैं तो आप सभी जानते देखिए heart में आपके क्या है चार है में लेट आटरियम राइट आटरियम लेट वेंटरिकल और राइट वेंटरिकल तो इस प्रकार से क्या होती है blood का यहां पर circulation किया जाता है इनको आप सहीं से ध्यान रखेगा यह पूरी flow chart भी दी चलिए नैस चलती है pancreatic juice contain pancreatic juice में क्या कुछ enzyme present होती है यह हमें देखना है ठीक है option देखेंगे यह लिखा है trypsin, lipase, maltase, maltase क्या है आपके starch को यह क्या करेगा अब metabolite करता है metabolism का का काम करेगा, digest करेगा, pepsin, trypsin, maltase वही बात हो गई फिर से, trypsin, chymotrypsin और amylase, trypsin, pepsin, and sucrease, तो यहाँ पर आप देखेंगे यह आपके trypsin और chymotrypsin, यह दो लोग कहा present होते हैं आपके pancreatic juice में और pancreatic enzyme है भाई, अब बात करेंगे amylase, pancreatic amylase यह enzyme भी क्या करता है, amylase enzyme होते हैं, जो कि आपके pancreatic juice में पाए जाते हैं, ठीक है चलिए, पूरा आप तो यहाँ पर explanation में देख पाएंगे, बहुत अच्छे से, यहाँ पर आपको पूरे pancreatic juice याद हो जाएंगे, क्या कुछ होते है pancreatic juice में, यही पर आपको उनके function और उनके classification याद हो तो देखें, प्रोटियोलाइटिक, लिपोलाइटिक और एमाइलोलाइटिक यह तीन टाइप के enzyme प्रेजन्ट होते हैं, आपके pancreatic juice में, आपके प्रोटियोलाइटिक enzyme की बात करेंगे तो ट्रिपसें, काइमोट्रिपसें, ठीक है, नुक्लियस, कार्बॉक्सी, पेप्ता कोलाइपेज, यह सारे चीजे किसमें प्रेजन होती है, लिपोलाइटिक enzyme की तरह वर्क करती है, जो की pancreatic juice में है, यह आपके enzyme की बारे में बात हो गई, अब organic substance की बात करें, आपके albumin, globulin भी प्रेजन होते है, pancreatic juice में, inorganic substance की तरह sodium, calcium, potassium, magnesium, यह सारे compound प्रेजन होंगे, तो इनको जरूर से screenshot लिजे, आपके लिए काम में आएगा यह जरूर से, ठीक है, next question फिर हम चलते जाएंगे, क्या कुछ दिया है, cardiac output is expressed by, ठीक है, cardiac output means क्या कुछ होता है, stock volume into heart rate, stock volume into peripheral resistance, और cardiac output into heart rate, ठीक है, तो आपके cardiac output की से कहेंगे, जब आपका ऐसा volume, ठीक है, stroke volume जिसे हम कहते है, ऐसा volume जो की क्या हो, एक बार जब heart beat करे, तो जितना volume blood का क्या हो, pump out हो, उसे हम क्या कहते है, stroke volume कहा जाता है, यह आप लोग सबसे पहले जान दीजिए, ठीक है, अब इनका हमें into करेंगे, किसके साथ, एक minute में, कितनी बार हमारा heart क्या किया है, beat किया है, यह दोनों हम into कर देंगे, फिर जो result आएगा, वो क्या कहलाएगा, cardiac output, ठीक है, यानि कि एक बार जब beat किया है, तो कितना volume हमारा blood का out, pump हुआ है, और कितना beat एक minute में करता है, इन दोनों को हम into कर देंगे, जिसे कि हमारा आएगा cardiac output का result, clear, तो चलिए, यहाँ पर मैं बात कर देखिएगा, यहाँ पर correct answer हो जाएगा, stock volume into heart rate, और देख पाएगे, cardiac output मिन्स क्या होगा, यह आपके stock volume के साथ हम heart rate को into कर देंगे, stock volume क्या होगा, यही एक बार heart beat करता है, तो जितना blood pump out हो रहा है, उसे हम आपका stock volume output कहेंगे, ठीक है, और heart rate की बात करेंगे, तो यही आप आपका one minute में, ठीक है, one minute में कितनी बार यह beat करता है, यह आपका heart rate कहलाएगा, ठीक है, यह चीजों को ध्यार में रखेगा, तो यदि हम calculate करें कितना कुछ cardiac output होता है, तो देखिए, cardiac output की बात करें, तो आपका stock volume 70 ml per bit होता है, ठीक है, 70 ml per bit आपका जो volume है, किनका stock volume, जो कि आपके heart beat, एक बार heart beat होती है, तो इतना pump होता है, ब्लड कितना, 70 ml per bit होगा, और heart rate, one minute में 72 time यह क्या करता है, आपका heart beat करता है, इन दोनों को into कर देंगे, तो क्या कुछ होगा, 5.404 liter per minute यह रहेगा, आपका cardiac output, तो इस data को याद रखेगा, directly question बन सकते हैं, next angiogenesis refers to, angiogenesis किसे किया कहा जाएगा, formation of new tissue, ठीक है, new tissue का formation होना, formation of new blood vessels, formation of new epithelial layers and deposition of collision matrix, तो क्या कुछ कहलाते हैं, यह आपके angiogenesis, ठीक है, तो यहाँ पर genesis मतलब कि कुछ न कुछ चीजे generate हो रही है, formation इनका हो रहा है, बन रहा है, तो क्या कुछ बन रही है, तो ध्यान रखिएगा, यहाँ पर blood vessels, नई blood vessels को बनना, यही कहलाता है हमारा angiogenesis, ठीक है, angiogenesis का यह term आप ध्यान में रखिए, बहुत important है, जब कभी भी new blood vessels बनती है, जो क्या कराता है, प्रोवाइड कराता है, oxygen, nutrients, जो आपके proliferating fibroblast वगेरा है, epithelial cells है, उनको यह oxygen और nutrients प्रोवाइड यह कराती है, तो यह सभी term को आप ध्यान में जरूर से रखेंगे, next है, which of this is the contractile protein of muscle, जो muscle है, आप सभी जानती है, जब आपका movement है, किस तरीके से होता है, जब इन में contraction और relaxation, contraction और relaxation होगा muscles में, तो क्या कुछ protein इन में present होता है, जिनका contraction और relaxation होगा, तब जाकर यह जो आप देख पाएंगे movement, ठीक है, तो यहाँ पर contractile protein पुछा है, जिनका contraction होता होगा, ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजेगा, muscle में two type के protein होते है, atine और myocene, यह दो चीज को आप ध्यान में पहले ही रख लें, अब यहाँ पर option देखिए, tubulin, trupomyocene दिया गय actin और myocene, यह दो type के muscles में protein पाए जाते हैं, और यही responsible होते हैं, किसके लिए movement के लिए, ठीक है, इन दोनों protein को आप ध्यान में अच्छिस रखेंगे, चलिए, aneurysm refers to, aneurysm किसे कहा जाता है, contraction of vessel, blockage of vessel, abnormal dilation of vessel and rapturing of vessel, ठीक हैं तो यहाँ आपका aneurysm जो term है, वो indicate किसे कब है, यहाँ पर लिखा गया है, पहले बार ध्यान रखिएगा, कि यह vessel से related है, अब क्या होता है, यहाँ पर aneurysm में, इनका dilation होने लग जाता है, vessel का, वेशल जो है, आपके blood vessel ही कह लिए, वो dilate होने लग जाएंगे, blood vessel जैसे के arteries ही कह लिए, वो abnormally dilate होने लगेंगे, त इस टर्म को सभी टर्म को आप ध्यान में रखते जाएगा, इस प्रकार के जो आपके arteries हो गह रहा है, जो आपकी vessels है, ब्लड वैसल वो dilate होने लगेंगे, यह एक प्रकार का abnormality आपका कहलाएगा, फिर तो यह important चीजों को याद रखेगा, वैसे commonly इनके symptoms dangerous नहीं होते, बट यह जो condition है, यह risk को मिल रही है, यह aneurysm कहलाती है, next है, which is the outermost cranial appendage, ठीक है, चलिए, तो यह आपका outermost cranial की बात हो गई, ओके तो यहाँ पर ध्यान दीजेगा, जब कभी भी cranial आई, तो समझ लेजे क्या कुछ बात हो रही है, brain की बात सबसे पहले, तो brain को क्या कुछ कर प्रोटेक्ट करने का एक membrane होता है, क्योंकि यह सबसे important है, आपका skull, है न, skull, यह आपके brain, skull का जो क्या कुछ है, उससे ही क्या रहते हैं, प्रोटेक्टि रहते हैं, और इनमें जो muscle का क्या बना हुआ है, लेयर बना हुआ है, इनको हम यहाँ पर divide किया गया है, cranial appendages, ठीक है तो यह आपका duramater होता है, अब चलिए मैं आपको example के साथ बता हूँ, यह आप देख सकते हैं, ठीक है, यह आपके क्या कुछ है, brain है, brain के बात का जो layer बना हुआ है, तो आपकी सबसे पास, brain के सबसे पास क्या रहेगा, पिया मेटर रहेगा, उसके बाद आपकी duramater रहते ह है, तो यह हम बात करें, outer की ओर से, तब duramater सबसे पहले है, और यह हम inner की ओर से बात करेंगे, तब पिया मेटर सबसे पहले होगा, तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, तीन membrane यह जो आपके meningitis है, human में, यह तीनों को ध्यान में रखते जाएंगे, चलिए, which part of human brain is concerned with regulation of body temperature, अब जो आपका body का temperature है, आपने देखा होगा, fever के time में, body temperature हाई हो जाता है, normal है, आपका 37 degree Celsius होता है, तो यह body का temperature maintain कौन सा पार्ट है, वो करता है, यह जानेंगे, hypothalamus, medulla oblongata, cerebellum और cerebrum, तो आपके जो hypothalamus है, ठीक है, hypothalamus होता है, वो आपके body temperature को regulate करता है, साथ ही सा जो आपके hormones है, इनका भी regulation करने में, इनका बहुत बड़ा योगदान होता है, यह आप ध्यान रखेंगे, कहा कुछ present होता है, तो four brain में, यह आपका brain है, तो यहाँ पे आप देखेंगे hypothalamus four brain में है, pituitary है, और आपके cerebrum, तो इस प्रकार से cerebrum, cerebellum, यह सभी चीजे आप को image में दिखा दी गई है, और यह आपकी जो hypothalamus होते है, endocrine gland, जितने भी endocrine जो system है, उनसे जो hormone secret होते है, और आपके nervous system, इनके बीच में एक प्रकार से link का का काम करता है, इनका main function होती है, तीखें, और body का जो भी, आति साथी से लिए इनको क्या कहते है, hypothalamus act as a body's smart control coordinating center भ smell are also called as, अभी आपने देखा भी होगा, covid के time में, यह चीज़े बहुत देखने को मिल जाती थी, जिनको भी symptom नजर आ रहे है, उनका क्या होता है, loss of smell हो जाता है, तो इस condition को हम क्या कहते है, anosmia, hyposmia, hyperosmia और non of the above, तो देखें, जब किसी चीज़ का loss of means absence, तो यहाँ पर दिया इंडिकेट कर रहा है, smell को, जब बिलकु अपसेंस हो गया है, no, present ही नहीं है, तो इसको हम क्या कहते है, anosmia कहा जाता है, और hyposmia किसे कहेंगे, जब क्या हो, smell बहुत कमारी, जैसे कि आपने देखा होगा, कि ability थोड़ी कम हो जाती है, smell करने की, ठीक है, जो आपके order है, इनको smell करने की, जो capacity है, वो कम हो जाती, जैसे कि जब कभी भी आपको सर्दी वगेरा हो जाती है, cold हो जाता है, तब आपने ये चीजों को महसुत भी किया होगा, ठीक है, और loss of sensation of smell, ये बिलकुल भी जब smell नहीं आए, तब इनको हम क्या कहेंगे, anosmia कहते हैं, और hyperosmia, जब आपक ये cell हमारा सबसे ज़्यादा basic unit है, life का, ये आप जानते हैं, अब इन में अलग-अलग काम होता है, तो जो powerhouse है, मतलब की powerhouse का क्या काम होगा, energy produce करने का, और ये question आप 11, 12th से 9th से देखते आ रहे होंगे, powerhouse of cell किसे कहते हैं, mitochondria को कहते हैं, ठीक है, mitochondria में क्या होता है, energy production, ATP का production होता है, इसलिए हम powerhouse of cell कहते हैं, अब देखती जाहिए, सभी जो cell के organals है, उनका और क्या कुछ alternative नाम है, इनके function के according, जिससे directly question पूछे जाते हैं, ध्यान रखिएगा, nucleus, जो की main center होता है, हमारी cell का, जिसे हम brain कहेंगे, brain of cell होता है, lysosome क्या है, suicidal bag of cell, जो की आत्मत्या कि ठहली या फिर digestive bag, इसे ही कहा जाता है, गौली अप्रेटर्स किये क्या है, आपका post office होता है, ठीक है, post office of the cell, या फिर सिपिंग डिपार्ट्मेंट अप देखता है, mitochondria क्या होता है, powerhouse होता है, powerhouse of cell और ribosomes, यह protein की factory कहलाते हैं, यही पर protein का synthesis होता है, चलिए, तो यह सभी बहुत important term है, इनको भी screenshot ले लिजे, आपके काम में आएगा, next है आपका steps, is which type of bone, यह जो आपका steps है, वो कौन से type का bone है, longest है, smallest है, smallest है, funny है, कि strongest bone रहने वाला है, ठीक है, तो यह आपका as for क्या याद रखेंगे, आप लोग small, यह सबसे small bone है, जो की ear में पाए जाती है, ठी इमर होता है, जो thigh का bone है, उसे हम क्या कहते है, longest और आपके strongest bone यह होता है, और small, छोटा सा, यहाँ पर आप देखेंगे, देख पार हैं, कितना छोटा सा bone है, यह आपका, यही क्या कहलाता है, स्टिपस कहलाता है, जो की आपके ear में present होता है, ठीक है, यह आप लोग बिलकु को कहते हैं, चलिए, अब आगे आएंगे हमारा emphysema is a, emphysema किसे कहा जाता है, तो यह आप जान लगिएगा, neural disease दिया गया है, digestive disorder, pulmonary disease and renal disease, यह दि हम बात करते हैं, यहाँ पर emphysema, तो यह आपके lung से related होता है, ठीक है, emphysema क्या होता है, lung से related है, जहाँ पर क्या होता है, lung में जो gases exchange करने वाले, जो थैली समान क्या होते हैं, alveoli होते हैं, यह क्या होते हैं, destroy हो जाएंगे, फट जाएंगे, जिससे क्या होता है, gases exchange करना, क्या हो जाएगा, मुस्किल हो जाएगा, तो इसे क्या कहेंगे, यह आपका inphysema कहलाता है, और यही आपके pulmonary disease, क्योंकि lung म through असानी से exchange, इनका हो रहा था, gas का, यह क्या हो जाएंगे, पूरी तरीके से damage हो जाएंगे, फट जाएंगे, जिस condition को क्या कहेंगे, हम emphysema कहते हैं, चली आगे बढ़ते हैं, which is the pH of duodenum, जो आपके duodenum है, उनका pH क्या कुछ होता है, यह बहुत important है, सब के pH ध्यान में होते हैं, जो की होता है, 7 to 8.5 तक की pH engine का होगा, जान रखिएगा, जो आपके saliva है, उनका pH क्या कुछ होता है, यह आपके 6.5 to 7.5 तक होगा, अब जो अपर स्टमक, जहाँ पर HCL का सेक्रेशन वगरा होगा, ठीके, वहाँ पर देखते जाएगा, अपर और लोर स्टमक, वह pH तक रहेंगे, ठीक है, और डियोडीनम आपके 7 to 8.5 और जो आपके intestine है, ठीक है, आन्त है, वहाँ पर भी आप देखने को मिलेगा, 4 to 7 का pH, तो pH डारेक्ली पूछा जाता है, बॉडी का, इसको आप लोग जरूर से करके जाएगा, विच इंजाइम इस नॉट का digestion हो रहा है, तो इनमें से कौन से enzyme है, जो कि starch digestion में involved नहीं होते, ठीक है, यहाँ पर दिया गया, maltase, lactase, sucrase और lipase, तो यह आप दियान रखिएगा, maltase, lactase और आपके sucrase, यह आप के starch carbohydrate जो है, उनके metabolism के लिए और इनके digestion के लिए important होते है, तो बचा क्या lipase, तो यह आपका not दिया गया, इसलिए correct answer हो जाएगा, अब देखें, digestion की बात करेंगे, यहाँ पर पूरा enzyme के साथ दिया गया है, बहुत important है, ध्यान रखेंगे, maltose जो है, वो आपके digestion में starch जो है, यह starch की content है, maltose, lactose और sucrase, ठीक है, तो यहाँ पर जो maltose है, वो maltase enzyme के तरू glucose में convert हो जाता ह सुक्रेज है, वो सुक्रेज enzyme, सुक्रोज है, सुक्रोज है, जो कि सुक्रेज enzyme के तरू glucose और fructose में convert हो जाता है, इसको आप लोग ठीक कर लेंगे, सुक्रोज यह होता है, यह आप लिख लेंगे, आप सभी जान रहे हैं, चलिए, digestion of small protein molecule, जैसे की protein molecule में क्या है, pentose है, peptones है ट्राइप, पेपसी नूजन्स है, इनका क्या होगा, digestion, जो कि आपके इरेपसीन हो गए, यह सारे क्या करते हैं, अमीनो इसिड में इनको तोड़ते हैं, अब यदि fat की बात करते हैं, तो यह जो lipase दिया गया था, यह क्या करता है, fat को fatty acid और glycerol में यह digest करके convert करता है, तो यह सभी enzyme का work ध्यान में रखेंगे, पूछा जाता है question, चली, layers of the skin is, जो आपकी skin है, उनके क्या कुछ layers होते हैं, epidermis, dermis, hypodermis, all of this, जी हाँ, बिल्कुल, आपके skin का जो layer है, epidermis, dermis, hypodermis, सभी यह layer इनमें आते हैं, इसलिए यहाँ पर all of this हो जाएगा correct answer, ठीके, epidermis, dermis यह आप पूरे यहाँ पर layer देख पाएंगे, और इनहीं के according हम क्या करते हैं, injection भी, आपने जो लो से फार्मकुलाज में देखा होगा, intramuscular, intradermal, साधिसा, subcutaneous, तो यह आपके layer है, subcutaneous layer, dermis layer, उसके बाद सबसे उपर का layer, जिसे हम epidermis कहते हैं, तो यह सभी layer किन में होते करेंगे, surround करके रखते हैं, envelope एक प्रकार से बना कर रखेंगे, क्या कुछ protect करेंगे, bone को आपकी connective tissue, ठीक है, तो कौन से connective tissue है, जो की bone का पूरा क्या बनाएंगे, bone को protect करके रखेंगे, उनको envelope करके रखेंगे, चलिए तो यह आप periosteum है, pericardium है, myocardium है, and marrow है, तो क्य यहां कुछ होगा है, यहां पर correct answer, यह आपके periosteum है, जो की यहां पर connective tissue की तरह काम करें, connective tissue होते हैं, जो की bone को envelope करके रखेंगे, ठीक है, ध्यान में रखेंगे, तो यहां पर देख पाएंगे, यह आपका bone है, ठीक है, bone को पूरा यह जो आपकी इस प्रकार से इन में एक पूरी layer tissue की, तो जो की है periosteum, जो की connective tissue होते हैं, चली, next, which of the following is known as kneecap, knee का क्या करेगा, knee मतलब की क्या है, आपका घुटना, ठीक है, घुटने में क्या बना हुआ है, cap बना हुआ है, मिंस उनको धक्का रखा हुआ है, एक प्रकार से उनका क्या कुछ है, प्रूटेक का kneecap, kneecap, जो होगा, knee का cap बना हुआ है, तो यह प्रूटेला बोन कहलाता है, ठीक है, प्रूटेला बोन क्या कुछ कहलाएगा, यह आपके kneecap होते हैं, यहाँ पर आप देख पाएंगे, यह जो आपके घुटने हैं, उनमें एक प्रकार से capping लगी हुई है, जिसे हम प्रू कहते हैं, यह भी प्रकार का बोन है आपका, चलिए, which of the following layer of epidermis is most superficially portion of the epidermis, ठीक है, epidermis का most superficial layer, ठीक है, सबसे उपर का layer, epidermis आपका सबसे उपर ही layer है, यदि हम बात करें skin की, तो skin में सबसे outer layer क्या कुछ है, epidermis ही कहलाता है, अब epidermis के ही क्या होते हैं, layer होंगे, तो इस epidermis का भी सबसे supermost layer, ठीक है, वो क्या कुछ कहलाता है, ये question में है, stratum, granulosum, spinosum, stratum, corneum, stratum, vessel दिया गया है, तो आपकी stratum, corneum हो जाएंगी correct answer, जो की सबसे outer most layer में होगा, ठीक है, देखिए, ये आपका epidermis है, पूरा, अब इनकी भी layer होते हैं, तो ध्याना कि सबसे outer layer आपका stratum corneum कहलाता है, फिर उसके बाद का है, आपका stratum lucidium और stratum granulosum, ये कहलाएंगे, इसी प्रकार सी सबसे last यहाँ पर, यदि skin का सबसे अंदर का layer बात करें, epidermis का, तो आपका stratum vessel होगा, ठीक है, तो ये पूरे skin के 5 layer होते हैं, इन 5 को आप ध्यान में रखिएगा, ठ चली, through which of the following nerves, the blood vessel enter through the kidney, अब आप सभी जानते हैं, kidney, kidney में क्या होता है, यहाँ पार filtration चलेगा, blood का urine का formation भी इसी प्रकार से होगा, तो ये जो आप देख पाएंगे, ये आपकी जो kidney होती है, तो यहाँ पर blood पहले आएगा, ठीक है, तो जिस portion से blood का जो vessel से अंदर जाएंग तो इनको हम क्या कहते हैं, यहाँ पर का एक portion हाईलम कहलाता है, मैं इस हाईलम मतलब गर्त, तो ये आपका एक प्रकार से कहा जा रहा है, गर्त में जा रहा है, आपका जो blood vessel है, तो हाईलम इनको हम कहते हैं, ठीक है, इनका image भी मैं आपको चली दिखाते जाती हो, तो और भ कहते हैं, kidney का ध्यान रखेंगे, which of the following cells are responsible for skin color, यह जो आपकी skin का color है, pigment है, ठीक है, कई लोगों का थोड़ा dark होगा, ठीक है, कुछ का थोड़ा light होता है, तो यह pigmentation किनकी वज़ा से होता है, ठीक है, तो ध्यान देंगे, यहाँ पर melanocyte दिया गया है, keratinocyte दिया है, मारकेल सेल और लेंगर हैंसील, तो आपका जो melanin होता है, यह आपका pigment है, ठीक है, जो कि जितना, means जो भी person ज़्यादा, यदि color उनका dark है, मतलब वहाँ पर melanin pigment उनका ज़्यादा है, ठीक है, तो यह जो color होता है, वो किसके लिए responsible है, वो आपके melanin जो pigment है, उनकी वज़ा से होगा, और जो आपका skin color है, इसलिए melanocytes है, यह आपके cells है, जो कि responsible होते है, skin के color के लिए, ठीक है, melanocytes जो cells है, इनको ध्यान रखेगा, और pigment की बात करेंगे, skin के color की, तो यह melanin होती है, इसलिए यह जो color है, skin का different होती है, जिनमें ज़्यादा melanin है, तो थोड़ी dark हो जाते ह हैं, और थोड़ी कम melanin है, तो थोड़ी उनका color fair रहेगा, ठीक है, तो यह सारी चीज़ों को जरूर से ध्यान देंगे, ठीक है, और साथ ही साथ, यह सभी questions बहुत important है, आपके examination में पूछे जाने के chance है, तो जरूर से इनको आप बार-बार revise करिए, और साथ ही, बिलते हैं, नेस्ट वीडियो के साथ, इसी प्रकार के new questions और explanation के साथ, all the best.